दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए आपके BSc 1st year 1st semester chemistry का मॉडल पेपर लेकर आया हूं और ये ऐसा मॉडल पेपर है जो कि रिसेंटली एग्ज़ाम में आया था। तो जिन स्टूडेंट के एग्ज़ाम चल रहे हैं या जिनके एग्ज़ाम आने वाले हैं उनके लिए ये मॉडल पेपर बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। आप इस मॉडल पेपर के पैटर्न को देखकर और इनके क्वेश्चन को देखकर अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। तो आपका ज़्यादा समय न लेते हुए आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आपके जो इस बार के एग्ज़ाम होने वाले हैं वह एन ई पी यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग होने वाले हैं और आपके पेपर का जो टाइटल होगा वो होगा फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री और आपका पेपर टोटल 75 नंबर का होगा। जैसा कि नीचे आप नोट्स में देख सकते हैं, कुल 5 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रथम प्रश्न अनिवार्य होगा, यानी कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कंपलसरी है, आप सभी को करने हैं। प्रत्येक इकाई से एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, यानी कि जितने भी यूनिट हैं उसमें से आपको केवल एक ही प्रश्न का उत्तर देना है। प्रत्येक प्रश्न के अंक दाहिनी ओर अंकित होंगे। The answer to short answer type question should not exceed 200 word and the answer to long answer type question should exceed 500 word. तो जो लघु उत्तरीय प्रश्न है उनका आंसर मैक्सिमम आपको 200 वर्ड में देना है और जो लॉन्ग क्वेश्चन होंगे उनके आंसर आपको मैक्सिमम 500 शब्दों में देने होंगे। तो ये जो आंसर हो वो 500 वर्ड से कम न हो। तो आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि हम सभी जानते हैं ये कंपलसरी है, आप सभी को ये क्वेश्चन करना ही करना है, आप इस क्वेश्चन को छोड़ नहीं सकते। तो इस क्वेश्चन में आप देखेंगे, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन में आप देखेंगे कुल 10 प्रश्न दिए हुए हैं और प्रत्येक जो प्रश्न है वह 3.5 यानी कि 3.5 नंबर का है। तो एक प्रश्न 3.5 का है, तो कुल अगर 10 प्रश्न है तो टोटल जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वह 35 नंबर का है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है इसमें शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन है, आपको मैक्सिमम 200 वर्ड में इसके आंसर देने हैं, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए है write short note on electron affinity, यानी कि इलेक्ट्रॉन बंधुता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये जो टॉपिक है यह पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड है। अगर आपने पीरियोडिक टेबल पढ़ा होगा तो पीरियोडिक टेबल के जो प्रॉपर्टीज़ है उन्हीं प्रॉपर्टीज़ में एक है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो आपको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पर शॉर्ट नोट लिखने हैं। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होता क्या है। The amount of energy that is released when a electron is added to an atom, यानी कि जब हम किसी परमाणु में कोई इलेक्ट्रॉन जोड़ते हैं तो जो ऊर्जा मुक्त होती है उसे ही हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो जब हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इंक्रीज करता है, यानी कि आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मान बढ़ता है, जबकि पीरियोडिक टेबल में जब हम टॉप से बॉटम की ओर जाते हैं, ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मान घटता है। तो आपको इतना पॉइंट याद होना चाहिए। आप जब भी आंसर लिखेंगे तो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन का आंसर आप इतने ही वर्ड में लिखेंगे। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है एम एन यानी कि मैग्नीज, जिसका एटॉमिक नंबर है 25, इसका आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यानी कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने स्क्रीन पर अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिए हुए हैं और जितने भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिए हैं सभी इंपॉर्टेंट है, तो आप इन सभी को याद कर लीजिए। नीचे मैग्नीज का भी दिया हुआ है, आप इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देख सकते हैं। तो बहुत सिंपल टॉपिक है, आप सभी ने क्लास 11 से ही पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं। अगर आपको नहीं पता कैसे किया जाता है तो इसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाएं, आपको वीडियो मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो नहीं मिलता है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सी क्वेश्चन है, सी you C L two और एन ए सी एल से अधिक सहसंयोजी है, क्यों? Why C U C L two is more covalent than N A C L. तो इसका आंसर भी मैं आपको बता देता हूँ। C U C L has more covalent than N A C L because C U two plus has more polarizing power than N A plus. तो होता क्या है कि सी you C L two में जो कॉपर आयन है, ठीक है, इसका जो पोलराइजिंग पावर होता है वह एन ए प्लस से अधिक होता है, और जिसका पोलराइजिंग पावर अधिक होता है उसका कोवैलेंट कैरेक्टर भी अधिक होता है। तो सी you plus की जो पोलराइजिंग पावर है वो एन ए प्लस से अधिक है, इस वजह से सी you C L two जो है इसका कोवैलेंट कैरेक्टर एन ए सी एल से अधिक है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर डी है, explain why first ionization potential of nitrogen is more than first ionization potential of oxygen while second ionization potential of oxygen is more than second ionization potential of nitrogen. तो कहने का मतलब है कि आपको यहाँ पर बताना है नाइट्रोजन का जो प्रथम आयनन विभव होता है वह ऑक्सीजन से अधिक होता है, जबकि द्वितीय आयनन विभव ऑक्सीजन का नाइट्रोजन से अधिक होता है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी ने क्लास इलेवेंथ में भी इस टॉपिक को पढ़ा होगा। मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। तो यदि आप नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो आप देखेंगे कि नाइट्रोजन का जो सबसे आउटर मोस्ट पी आर्बिटल है उसमें केवल तीन इलेक्ट्रॉन है, यानी कि वो हाफ फिल्ड है। जबकि ऑक्सीजन का अगर आप पी आर्बिटल देखेंगे तो उसमें चार इलेक्ट्रॉन है। तो जब भी कोई आर्बिटल हाफ फिल्ड हो, यानी कि आधा भरा हो, या फिर फुल फिल्ड हो, यानी कि पूर्ण रूप से भरा हो, तो वह बहुत अधिक स्थायी होता है। और जब वो बहुत अधिक स्थायी होता है तो उससे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो आयनाइजेशन एनर्जी होता क्या है? आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा। तो जब हम नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का कंपेयर करें तो देखेंगे कि नाइट्रोजन का जो पी आर्बिटल है वो हाफ फील्ड भरा हुआ है। तो हाफ फील्ड भरे होने की वजह से इसमें इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है देन ऑक्सीजन के कंपेयर में। तो पहली बार जब भी हम इलेक्ट्रॉन निकालेंगे नाइट्रोजन से तो वहाँ पर अधिक ऊर्जा चाहिए होगी। तो इसलिए जो फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी होता है वह नाइट्रोजन का ऑक्सीजन से अधिक होता है। अब वहीं अगर हम दूसरी बार इलेक्ट्रॉन निकालें तब सेकेंड आयोनाइजेशन एनर्जी का वैल्यू क्या होगा? तो वहाँ पर होगा क्या कि नाइट्रोजन से तो ऑलरेडी पहले एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है पी आर्बिटल में, तो इसके पी आर्बिटल में केवल दो इलेक्ट्रॉन होंगे, और ऑक्सीजन में से एक इलेक्ट्रॉन निकला है तो अब इसके पी आर्बिटल में तीन इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ पर अब देखेंगे तो ऑक्सीजन का जो पी आर्बिटल है अब यह हाफ फील्ड है, यानी कि अर्धभरित है। अब नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का अब इस बार कंपेयर करें तो देखें हम ऑक्सीजन का हाफ फील्ड होने की वजह से यह बहुत अधिक स्थायी हो गया है। तो जब हम दूसरी बार इलेक्ट्रॉन निकालने की कोशिश करते हैं तो ऑक्सीजन के केस में अब हमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी क्योंकि ये हाफ फील्ड है, इसलिए ऑक्सीजन का जो सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी है वह नाइट्रोजन से अधिक होता है। तो पूरे वर्ड को मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप इंग्लिश में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर आपको केवल समझा दिया है। तो आपके मॉडल पेपर में और भी क्वेश्चन है जो कि मैं आपको अगले वीडियो में समझाऊंगा विथ सॉल्यूशन। यदि आप इसका सेकंड पार्ट चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलती है और अच्छा लगता है कि मैं आगे वीडियो बनाऊं। तो आपको आज का पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।